हेलो फ्रेंड्स वेलकम आज हम बनाने वाले हैं खट्टी मीठी मसाले दर कद्दू की सबजी तो सबसे पहले हमने कद्दू को धो करके काट लिया है तो चलिए सुरू करें कद्दू को हम बनाएंगे लोही की कड़ाही में आप किसी भी कड़ाही में इसे बना सकती है सबसे पहले सरसों का तेल तेल हमारा गरम हो चुका है तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे पचपूरन तो यह देखे इसमें राई, सौफ, जीरा, कलोंजी और मेथी उसको डाल देते हैं डालते हैं एक लाल मिर्च और यह ठाली मिर्च अब डालते हैं तो सोड़ी सी ही अब डाल देते हैं 1-2 चमज ठलवी धन्या पाउड़ा एक चमच एक चमच लाल मिल्च पाउड़ा एक चमच नमक आप नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं अब इसमें थोड़ा सा पानी आठ कर देंगे ताकि कद्दू हमारा अच्छी तरह से पक जाए अब कुछ सेकंड के लिए इसको धग कर पकने के लिए खोल देते हैं अब हम इसे खोल कर देंगे अब इसी में हम दाल रहते हैं थोड़ी सी कसूरी मेथी गरम मसाला एक चमच और इसे थोड़ा मीठा पनाने के लिए इसमें डाल देते हैं इक फुटा हुआ गुड़ो देंगे एक चमच अब इसे थोड़ी देर के लिए धक कर पकने के लिए छोड़ देते हैं अब इसे हम खोल कर एक पर चप कर लेते हैं अभी इसमें हलका हलका सा पानी है इसे जब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से घुलना जाए अगर आप ग्रेवी वाला कद्दू चाहते हैं तो इसमें हलका सा पानी भी इसमें एड़ कर सकते हैं पर हम इसे सूखा ही बनाएंगे वैसे तो आप किसी भी कड़ाही में इसको बना सकते हैं पर लोही की कड़ाही में बना हुआ कद्दू ज्यादा टेस्टी लगता है अब कद्दू हमारा यह अच्छी तरह से पक चुका है अब हम इसमें डालेंगे अमचूर पॉबर एक चमच अमचूर पॉबर अमचूर पॉबर हमेशा कद्दू पकने के बाद ही डालिए वरना पहले अगर डालने के बाद यह तक्चा रह जाएगा इसलिए लास्क में ही अमचूर पॉबर डालिए अब यह कद्दू हमारा पक्यत तयार है चलिए इसे अब साब करते हैं देखे ये हमारा कद्दू बनकर तयार अगर मेरा वीडियो पसंद आता है आपको तो इसे लाइक करें शेयर करें और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं फिर अगरी वीडियो में तब तक के लिए बाई